हे नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारा आपके चैनल पे एटपिक्स में। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि विंटर में आप डॉग को कौन कौन से फूड दे सकते हैं। आप सभी को जैसे पता है कि विंटर स्टार्ट हो चुका है, जिसके कारण आप अपने डॉग को हेल्दी बना सकते हैं, फिट बना सकते हैं। तो घर में भी कुछ ऐसे फूड हो गए जिसके कारण आप जो उसको देने के कारण उसका डॉग का हेल्थ काफ़ी अच्छे इंक्रीज भी होगा और आपका डॉग फिट रहेगा। तो उसी के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखना। जो भी नए चैनल को है जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑन कीजिएगा। और आपको ज़रा से भी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा कि क्या आपको अच्छे लगा वीडियो में। तो आप सभी को जैसे पता है कि गर्मी के सीज़न में डॉग इतना कुछ खाना नहीं खाता और बारिश के सीज़न में कभी कभार डॉग खाना खाता है, कभी कभार नहीं खाता। बट ठंडी का सीज़न ऐसा है जिसके कारण डॉग जो अच्छे से खाना खाता है। जब आपका डॉग एक रोटी खाता है तो वहीं वो डॉग अभी दो रोटी भी खाने लग सकता है। तो आपको सबसे पहले क्या फोकस करना है कि उसको जो जैसे आप घर का खाना देते हैं वो तो आपको उसको देना ही है रेगुलर बेसिस पे। रोटी हो गया, छाछ हो गया, दही हो गया। बट एक बात का ध्यान रखना है, उसको आपको ठंडा बिल्कुल नहीं देना। आप जो है फ्रिज में से बाहर निकाल के थोड़ी देर के बाद उसे दे सकते हैं। तो ये आप कंटिन्यू उसे दे सकते हैं, जिसके कारण उसका रेगुलर जो जो डाइट होता है वो उसका चलता रहे। उसके अलावा जैसे कि आप जो है फ्रूट फ्रूट वेजिटेबल्स भी उसके साथ ऐड कर सकते हैं। फ्रूट्स में आप बहुत कुछ फ्रूट्स आते हैं जो कि विंटर में आपको मिल जाएंगे, वो आप उसे दे सकते हैं। एप्पल दे सकते हैं, केला दे सकते हैं, पपैया दे सकते हैं। उसके बाद जैसे कि फ्रूट में आप गाजर वगैरह दे सकते हैं। बहुत सारी हरी हरी सब्ज़ी आती है, वो डॉग कभी कभार खाते हैं मस्ती मस्ती में, तो वो आप दे सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं, जो सब्जी को है बॉईल करके आप जो है उसका पानी भी डॉग को दे सकते हैं। वो काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन का काम करता है, जिसके कारण आपके डॉग के बोन्स और डॉग का जो स्टमक होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। बस आपको क्या करना है, जो प्याज होता है वो आपको देना नहीं है, लहसुन वगैरह नहीं देना, तीखा कुछ भी आपको ऐड नहीं करना खाने के अंदर, जिसके कारण डॉग वो जो भी बाकी कुछ है वो ना खाए। कभी कभार कोई कोई लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा वो टेस्ट आने के लिए मिर्च वगैरह डाल देते हैं, नमक वगैरह डाल देते हैं, तो वैसा बिल्कुल मत कीजिएगा आप। आपको नमक और मिर्च बिल्कुल नहीं डालना। उसके अलावा आप जो है बॉईल करके उसको दे सकते हैं पानी के साथ। और इसके अलावा आप जो है चिकन सूप भी दे सकते हैं। अगर ऐसा लग रहा है आपको कि शाम को काफ़ी ज़्यादा ठंडी है या फिर आप डॉग को वॉक करके लेके आते हो, उसके बाद आप चिकन सूप दे सकते हैं। चिकन सूप आप घर पे भी बना सकते हैं नॉर्मल पानी के चिकन के साथ बॉईल करके। और अगर आपको नहीं बनाना आता है तो मार्केट में बहुत सारे ऐसे पैकेट्स आते हैं जिसके कारण आप घर पे भी उसको गर्म करके चिकन सूप बना सकते हो। और डॉग डॉग के लिए स्पेशल आता है तो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। अगर मेरे को मिल जाते हैं ऑनलाइन कुछ लिंक तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, या फिर आप ऑफलाइन भी चेक कर सकते हैं। चिकन सूप से क्या होता है कि डॉग को एक हेल्दी खाना मिल जाता है, उसका पेट अच्छे से भर जाता है, जो न्यूट्रिशन की कमी होती है वो भी दूर हो जाती है, और जो उसको ठंडी में जो गर्म रखने में मदद करता है वो भी काफ़ी ज़्यादा उसको यूज़ होता है, जिसके कारण आप चिकन सूप देने के कारण जो उसको ज़्यादा ठंडी नहीं लगती और वो अच्छे से ठंड जो है सर्वाइव कर सकता है। इसके अलावा गाइस जो रेगुलर बेसिस पे आप डॉग फूड यूज़ करते हो वो भी आपको कंटिन्यू उसको देना ही है, ऐसा नहीं कि वो बंद करना है आपको, वो भी देना ही है। डॉग फूड आप कोई भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं, पेडिग्री, रॉयल कैनन, रूल, जो, जो कि आपके डॉग के बॉडी में अच्छे से सूट होता है, अच्छे से खाता है आपका डॉग, वो आप डॉग फूड उसे दे सकते हैं।
और गाइस इसके साथ साथ जैसे कि आप खाने के अंदर जो है एग्स वगैरह दे सकते हैं बॉईल करके, कच्चा आपको बिल्कुल नहीं देना है और आपको जो है बॉईल करके देना है। और जो येलो पोर्शन होता है वो आप उसको निकाल के वाइट पोर्शन भी आप दे सकते हैं, या फिर आपका डॉग अगर पूरा एग खाता है तो आप उसको वो भी दे सकते हैं। आपको जैसे एक दिन छोड़ के एक दिन देना है, नहीं तो क्या हो सकता है अगर आप रेगुलर बेसिस पे उसको देना चालू करोगे तो एक तो हैबिट लगेगी, उसके साथ साथ जो डॉग को लूज मोशन वॉमिटिंग भी हो सकती है, इसका आपको खास ध्यान रखना है।
इसके अलावा बॉयल आप फ़िश दे सकते हो। आपको ध्यान रखना है, आपको रो चिकन या रो फ़िश या रो एग बिल्कुल भी नहीं देना। जो भी देना है आपको बॉयल करके देना है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ़िश अगर फ़िश आप नहीं दे सकते तो फ़िश ऑयल आता है वो भी आप दे सकते हैं, या फिर सैलमन ऑयल आता है मार्केट में, उसका जो डिब्बी होती है या फिर आप बोल सकते हो बॉटल, वो भी आपको पचास साठ रुपये मिल जाएगी, वो भी आप दे सकते हैं। अगर उसमें क्या होता है कि omega six, omega three fatty acid ऐसे सारे बहुत सारे न्यूट्रिशन होता है, जिसके कारण आपके डॉग का कोट काफ़ी ज़्यादा शाइनी रहता है, हेल्दी रहता है और आपका डॉग का जो बाहरी बाहरी जो त्वचा होती है वो काफ़ी ज़्यादा फिट रहती है।
इसके अलावा अगर आपका डॉग काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, आपको ऐसा लग रहा है कि वो ज़्यादा उसको न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, तो आप क्या कर सकते हैं, जो जो मुर्गी के जो लेग होते हैं वो भी आप दे सकते हो उसको बॉईल करके, या फिर मार्केट में भी आपको मिल जाएंगे, अगर आप तैयार लाते हो तो मिल जाएंगे। बट आपको ध्यान रखना है वीक में कम से कम उसको दो ही बार देना है, उसकी आपको हैबिट बिल्कुल नहीं लगानी। अगर उसकी हैबिट लग गई तो डॉग फिर खाना छोड़ देगा, वही खाएगा, इसलिए ध्यान रखना उसकी कभी कभार ही आप देना है। महीने में आप दो चार बार दे सकते हैं या फिर तीन बार भी दे सकते हैं, हर वीक में एक बार भी उसका दे सकते हो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा जैसे गैस कभी कभार अगर आप चिकन वगैरह लाते हो या फिर बॉईल करते हो तो उसका पानी और जो चावल भी आप दे सकते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा, या फिर आप रोटी के साथ भी मिक्स करके दे सकते हैं। घर का खाना आपको नहीं छोड़ना है, आपको जितना हो सके उतना घर का खाना भी उसको देना है। और जैसे जो मैंने बोला डॉग फूड सारे जो भी आते हैं फूड, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, वो भी आपको कंटिन्यू उसको देना है, जिसके कारण आपका डॉग सभी उसको अच्छे से खाए, उसको न्यूट्रिशन मिले। और अगर आपका डॉग एक साथ नहीं खाता तो आप तीन चार टाइम में थोड़ा थोड़ा करके उसे दे सकते हैं, चाहे एडल्ट हो या पपी हो, थोड़ा थोड़ा करके आप दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, उसको अच्छे से डाइजेस्ट भी होगा और आपका डॉग अच्छे से खाना भी खाएगा। अगर आपको विंटर जो डॉग फूड होते हैं या फिर winter dog diet के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं ज़रूर से नेक्स्ट वीडियो में उसका बता, बता दूंगा आपको कि किस तरह से जो है डाइट बनाना चाहिए, किस तरह से उसको देना चाहिए, कितना टाइम देना चाहिए और किस एज में देना चाहिए। तो आपको वीडियो चाहिए तो मुझे ज़रूर से बताना। तो आशा करता हूँ आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना, और आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you for watching.